कर
हाँ, मेहनत तो ज़बरदस्त की है उसमें नो डाउट मतलब हम अपने अ, ये से कहीं से कोई कमी नहीं छोड़े। ब हम आपसे क्या बताएँ जब हमारा एग्ज़ाम का टाइम था तो हम बाथरूम में भी मोबाइल लेके चले जाते थे पढ़ने के लिए, है ना?
अच्छा। अच्छा।
कि नहीं हमको अ, मेरा 10 मिनट बर्बाद नहीं
अच्छा, कौन-कौन सी ऐसी किताबें थी जिनको आपने शुरुआत से फ़ॉलो किया? अपने बच्चों को छोड़कर Patna आ गई।
होता है। हाँ, बच्चे बच्चे हमारे उस समय दूध पी रहे थे। हम इससे ज़्यादा हम आपको क्या कह सकते हैं।
अच्छा।
जब हम जाते थे, तो बच्चे हमारे आँचल पकड़ के रोने लगते थे और हम वो समय में हम कैसे अपने आप को मतलब हम कह नहीं सकते, उस चीज़ को बयान नहीं कर सकते हैं।
अच्छा।
और हम आते थे उस बच्चे को छोड़ के Patna में और हमको लगता था कि अगर हाँ, अगर हमको नहीं अगर सफलता मिलती है क्योंकि समाज को भी आपको दिखाना है कि अगर आप घर-परिवार छोड़ के आए हैं, अगर आपको सफलता नहीं मिलती है तो फिर आप परिवार और समाज में क्या आप मुँह दिखाएँगे?
काफ़ी सीमा
ये सब चीज़ हमारे दिमाग में बैठा हुआ था।
नमस्कार दोस्तों, KABIL News में आप सभी का स्वागत है और अभी हमारे साथ गीता जी हैं और ये पहले सरकारी टीचर थी, उसके बाद भी दो इनका शादीशुदा है और दो बच्चा रहते हुए इन्होंने प्रिपरेशन किया Patna आकर और उसके बाद अभी 1717 वैकेंसी में इनका दरोगा में मेरिट बना और अभी ये पोस्टेड हैं Patna में ही। और इनसे जानते हैं कि इनकी संघर्ष की क्या कहानी क्या है, तैयारी किस तरह से की, कौन सा बुक फॉलो की, तो सारी चीज़ें जानेंगे। सबसे पहले गीता जी, स्वागत है आपका KABIL News।
Thank you.
अच्छा मैम, किस तरह से आपने दरोगा की तैयारी करने की शुरुआत की, सरकारी टीचर रही हैं, तो थोड़ा अपनी कहानी बताइए लोगों को।
देखिए, हम तो एक्चुअली अ, मुज़फ़्फ़रपुर के रहने वाले हैं, ठीक है? अ, और हम वहीं पे रह के तैयारी कर रहे थे मुज़फ़्फ़रपुर में। और उसके बाद जब हम तैयारी जब कर रहे थे, तो वहाँ पे बताया गया कि हाँ, गुरु रहमान जो हैं बहुत अच्छे हैं और वो दरोगा की तैयारी करवाते हैं, ठीक है? उनका Bihar में ही नाम नहीं, हम कह रहे हैं कि पूरे ऑल इंडिया में वो फ़ेमस हैं। और आज जो हमारी वर्दी मिली है, वो गुरु रहमान की देन है और मुन्ना सर का then है, क्योंकि उनके मोटिवेट से ही हम इतने आगे बढ़े हैं, ठीक है? पहले हम टीचर थे, ठीक है? 2 बच्चे थे हमारे और ये सब होने के बावजूद भी अ, मतलब पढ़ाई करना बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो जाता है। शादी होने के बाद आप समझ सकते हैं परिवार में बहुत सारी समस्याएँ होती हैं, ठीक है ना? उसको लेके चलना एक चुनौती भरी काम थी हमारे लिए, क्योंकि जब हम मुज़फ़्फ़रपुर से Patna आए तो सारे लोगों का ये दिमाग में बैठा हुआ था कि हाँ, बच्चे छोटे हैं, हस्बैंड जॉब कर रहे हैं, खुद भी जॉब में हैं, क्या ज़रूरी है इसको करने का? लेकिन मेरे दिमाग में बैठा हुआ था कि नहीं हमको वर्दी लेना है, ठीक है ना? और स हम आए यहाँ पे और हमें सर की ए, मतलब अ, ये से हमको हाँ, motivation से हमको हम उस सफलता को भी हम मतलब ये किए।
अच्छा, काफ़ी देखा जाता है मैम कि जब कोई एक नौकरी हो जाती है तो लोग ऊपर की तैयारी करना या किसी अन्य एग्जाम की तैयारी करना छोड़ देते हैं। जब आप खुद सरकारी टीचर थी तो फिर क्या वजह था दरोगा बनने का कुछ खास?
जी, जी। देखिए देखिए, वजह ये थी बस मेरे दिमाग में एक ही बात थी कि नहीं हमको ऑफ़िसर बनना है और जब हम सर के पास हैं मतलब एक वर्दी का जुनून था कि हमको वर्दी पहनना है बस और क्या बताएँ।
अच्छा। और अपने बच्चों को छोड़कर Patna आ गई।
हाँ, बच्चे बच्चे हमारे उस समय दूध पी रहे थे, हम इससे ज़्यादा हम आपको क्या कह सकते हैं।
अच्छा।
जब हम जाते थे, तो बच्चे हमारे आँचल पकड़ के रोने लगते थे और हम वो समय में हम कैसे अपने आप को मतलब हम कह नहीं सकते, उस चीज़ को बयान नहीं कर सकते हैं।
अच्छा।
और हम आते थे उस बच्चे को छोड़ के Patna में और हमको लगता था कि अगर हाँ, अगर हमको नहीं अगर सफलता मिलती है क्योंकि समाज को भी आपको दिखाना है कि अगर आप घर परिवार छोड़ के आए हैं, अगर आपको सफलता नहीं मिलती है तो फिर आप परिवार और समाज में क्या आप मुँह दिखाएँगे?
काफ़ी काफ़ी सीखना पड़ा।
ये सब चीज़ हमारे दिमाग में बैठा हुआ था और पढ़ाई की बात तो अ, हम कह रहे हैं, पढ़ाई में जैसे गुरु रहमान हमको जो भी मटेरियल देते थे, हम उसको एकदम पूरा रट्टा मार-मार के पढ़ते थे, ऐसा नहीं था, चाहे सर का दिया हुआ हर चीज़ टकराया भी मतलब ये नहीं लु मतलब ये नहीं है कि हाँ, उनका क्वेश्चन दिया हुआ हम लोगों को एग्ज़ाम में नहीं पूछता था, ऐसी बात नहीं है। सर का जो भी हम लोग को पढ़ाएँ, सारा का सारा क्वेश्चन लड़ा और हम आज उन्हीं के बदौलत आज हम यहाँ पे हैं।
अच्छा शुरुआत जब आप Patna आई होंगी तो कोचिंग जॉइन की।
जी, जी।
अच्छा कौन-कौन सी ऐसी किताबें थी जिनको आपने शुरुआत से फ़ॉलो किया और
देखिए लु- अ, हम लोग स्टार्टिंग में लूसेंट तो हम पूरा पढ़े, ठीक है? लूसेंट हम पढ़े, उसके बाद घटना चक्र, एसपीडी और आपका जो भी है परमा हाँ, हाँ, क्राउन भी ये सब तो आपको पढ़ना ही पड़ेगा और बीपीएससी लेवल की हम तैयारी कर रहे तो कर रहे थे, तो इसलिए वो ज़्यादा हमको उतनी परेशानी नहीं हुई।
क्राउन क्राउन भी।
जब आप हायर लेवल की तैयारी करेंगे तो ऑटोमेटिक ये सब चीज़ तो हो ही जाता है।
अच्छा। अच्छा मैम काफ़ी छात्र जो Patna में लड़के-लड़की रहते हैं तो ग्रुप डिस्कशन करते हैं, तो आप भी ऐसा कुछ करती थी?
देखिए, ग्रुप डिस्कस डिस्कशन तो हम नहीं करते थे, झूठ क्यों बोलेंगे क्योंकि हम सिंगल ही रहते थे हाँ, सेल्फ स्टडी ही करते थे क्योंकि म हम जब यहाँ पे आए तो हमारी किसी से दोस्ती नहीं थी।
सेल्फ स्टडी करती
सिर्फ़ कोचिंग और हम हॉस्टल में रहते थे बस और हमको किसी से कोई मतलब नहीं था, बस अपने सर जो दिए मटेरियल वो पढ़ाई करते थे और अपना खुद का सेल्फ स्टडी और ज़्यादा हम कुछ नहीं ये किए।
अच्छा। अच्छा कितने घंटे पढ़ाई करती थी?
देखिए, पढ़ाई का तो ये नहीं ये नहीं पूछिए, पढ़ने के लिए तो हम समझिए तो हम आपसे क्या बताएँ? हम
लगभग कितना देर पढ़ाई करती थी एक दिन? 24 घंटे में।
हमको लगता था कि हम तो सो ही नहीं पाते थे।
अच्छा।
हाँ, हम नहीं अ, जब एग्ज़ाम के टाइम जब थी, जब 1-2 महीना टाइम था, तो क्योंकि हम तो बहुत बहुत लोग जो हैं 2 साल, 5 साल Patna में रह के तैयारी करते हैं। आप समझ सकते हैं कि 6 महीना साल भर में तैयारी करना और उस पर से आप नौकरी कर रहे हैं, बच्चे हैं, बहुत स बहुत सारी लायबिलिटी है, उसके साथ आप तैयारी कर रहे हैं, तो मेरे दिमाग में ये मेरा फर्स्ट अटेम्प्ट था, ठीक है ना? एग्ज़ाम और फर्स्ट अटेम्प्ट में ही हम इस चीज़ को निकाले। फिर हमने अ अ, मतलब हुँ।
प्राइमरी टीचर थी आप?
हाँ, प्राइमरी टीचर थे हम।
तो बेस तो शुरुआत से मजबूत होगा आपका।
हाँ, बेस तो हाँ, शुरुआत से मज़बूत ही था।
अच्छा एक करंट अफेयर्स होता है, उसमें काफ़ी छात्रों को दिक्कत होता है, तो
हाँ, करंट अफ़ेयर्स हाँ, करंट अफ़ेयर्स तो हम लोग पर मंथ तो पढ़ते ही थे।
कैसे पढ़ती थी? न्यूज़पेपर पढ़ती थी या किताब से?
नहीं, नहीं, न्यूज़ में करंट अफ़ेयर्स है न्यूज़पेपर भी पढ़ते थे, न्यूज़पेपर भी आपको पढ़ना ही पड़ेगा।
अच्छा। और किताब से भी।
हाँ, किताब से भी।
अच्छा, जो आपकी कहानी है
देखिए, न्यूज़ भी आपको अ, न्यूज़पेपर लेना तो बहुत ही अच्छा है, न्यूज़पेपर तो आपको पढ़ना ही पड़ेगा, उससे भी आपका मतलब जीके बहुत मज़बूत होता है, ठीक है ना?
अच्छा, किस तरह से पढ़ती थी, कोई आइडिया छात्रों को देना चाहें?
आइडिया क्या देखिए इसके लिए क्या आइडिया आप जितना पढ़िए उतना कम है, ठीक है ना?
अच्छा।
वो तो आपके ऊपर है कि आप 8 घंटा या 10 घंटा आप कितना आप अ, कवर कर पाती हैं।
लेकिन मेहनत ज़बरदस्त कर
हाँ, मेहनत तो ज़बरदस्त की है, उसमें नो डाउट मतलब हम अपने अ, ये से कहीं से कोई कमी नहीं छोड़े। ब हम आपसे क्या बताएँ जब हमारा एग्ज़ाम का टाइम था तो हम बाथरूम में भी मोबाइल लेके चले जाते थे पढ़ने के लिए, है ना?
अच्छा। अच्छा, अच्छा।
कि नहीं हमको अ, मेरा 10 मिनट बर्बाद नहीं हो, अब इससे ज़्यादा हम आपको क्या कहें।
अच्छा।
एग्ज़ाम के टाइम में ऐसे तो आदमी जो भी है 10 घंटा, 15 घंटा जैस जो भी है अपना पढ़ता ही था, ऐसा कुछ नहीं है।
लेकिन एग्ज़ाम टाइम में बात
एग्ज़ाम के टाइम में तो एकदम हम जी-जान लगा दिए थे।
अच्छा।
हाँ, उसमें कहीं से कोई कंसीडर नहीं, कुछ नहीं एकदम।
अच्छा। और जब फिज़िकल सुने स काफ़ी आप मोटी थी थोड़ा।
फ़िज़िकल के लिए हम बता दें हाँ, हाँ, थोड़ा-सा हम मेरा हेल्थ ज़्यादा था और हम इसके लिए परेशान भी थे लेकिन हमें rahman sir का आशीर्वाद होता है ना किसी-किसी का आशीर्वाद लगता है, वो हमारे लिए मतलब भगवान से भी बढ़ के है, वो हमेशा हमको बोलते थे नहीं बेटा तुम्हारा होगा, होगा।
हाँ, हाँ।
लेकिन एक होता है ना पॉज़िटिव अंदर से ये होना और सर हमको बोलते थे नहीं बेटा तुम्हारा होगा, तुम दरोगा हो तुम दरोगा हो, मतलब ये चीज़ कह के मेरे बोलते थे कि या तो वर्दी अ, नहीं तो तुम, फ़ील्ड नहीं तो तुम, क्यों नहीं होगा?
अच्छा। अच्छा।
मतलब जब तुम फ़ील्ड में दौड़ोगी, जब तुम रहोगी ही नहीं तो फिर मतलब क्या हुआ? तो बस मेरे दिमाग में यही था हम कितने सुई लिए होंगे, मतलब हमको इतना पेन होता था जब दौड़ते थे तो इतना हम म आपसे हम क्या बताएँ, इतनी परेशानी हमको होती थी, कितना बार तो हम पीएमसीएच में भर्ती होंगे, कितना बॉटल पानी चढ़ा होगा ये दर्द के लेके, लेकिन हम कभी पीछे नहीं हटे, है ना?
अच्छा। अच्छा। और फिज़िकल किसी ट्रे किसी ट्रेनर के सानिध्य में थी या
हाँ, फ़िज़िकल के ही बारे में बता रहे हैं। हाँ, मोनू सर मोनू सर हैं, वो भी काफ़ी फ़ेमस हैं।
अच्छा।
हाँ, मोनू सर अ, के हम अ अ, हाँ, गांधी मैदान।
गांधी मैदान में। अच्छा, अच्छा। तो ये थी गीता जी। अच्छा जब आप गाँव से निकली होंगी, सरकारी टीचर थी और बच्चों को छोड़कर जब गाँव से निकली होंगी तो काफ़ी ताना भी आपको सुनने को मिला होगा कि क्या कर रही है, पहले से जॉब है ये सब।
जी, जी। हाँ, फिर हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल, हाँ, बिल्कुल, ताना तो हमको बहुत मतलब बहुत ज़्यादा सुनना पड़ा, यहाँ तक कि परिवार लोगों से भी सुनना पड़ा कि हाँ, क्या ज़रूरी है, खुद ही जॉब कर ही रही हो तो क्या ज़रूरी है?
उस टाइम शादी हो चुका था?
हाँ, मेरी शादी हो गई थी।
अच्छा, जब रिज़ल्ट आया मेरिट बन च अ, मेरिट का दरोगा का, तो क्या माहौल?
तब उस समय का माहौल तो पूछिए मत, उस समय तो परिवार म और जो भी आपके समाज है, सब कोई खुश था। उस समय आपका जितना भी नेगेटिव चीज़ था ना सब खत्म हो गया।
सब पॉज़िटिव हो जाता।
सब पॉज़िटिव हो गया था, सब चीज़ पॉज़िटिव हो गया था।
अच्छा, तो
हाँ, लेकिन हम झेले भी बहुत ज़्यादा, लोगों को ताना भी क्योंकि हम आप समझ सकते हैं कि हम 4 बजे स्कूल से छूटते थे और 10 बजे, 11 बजे रात को हम पहुँचते थे हम घर पे। 8 बजे हम जो सुबह मॉर्निंग में निकलते थे स्कूल के लिए, 11 बजे रात को अगर कोई महिला अगर घर पे पहुँचे तो आप समझ सकते हैं परिवार है, बच्चे हैं, सास-ससुर हैं। बहुत सारे लोगों को ताना समाज में सुनने को मिलता था कि क्या है, कहाँ स्कूल जाती है कि कहाँ जाती है, कहाँ इतना देर लगाती है? मतलब आप किसी को आप कहते नहीं ना चलेंगे कि हम ये चीज़ हम पढ़ाई कर रहे हैं कि क्या कर रहे हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल।
जब आपकी सफलता मिलती है तभी ये लोग जानते हैं कि हाँ, आप सफल व्यक्ति हैं। पीछे का संघर्ष का कोई नहीं जानता है कि आप कैसे अ, आप आगे बढ़े हैं, कैसे क्या किए हैं सो।
अच्छा, तो पीछे की कहानी बिल्कुल कोई नहीं देखता है और सरकारी टीचर रहते हुए इन्होंने दरोगा की परीक्षा पास की और आज दरोगा है। तो काफ़ी संघर्ष भरी कहानी है। अच्छा ऑनलाइन पढ़ती थी या ऑफलाइन पढ़ती थी?
नहीं, नहीं ऑनलाइन नहीं पढ़ते थे हम लोग अ नहीं मोबाइल से ज़्यादा हम नहीं कुछ नहीं उस समय यूट्यूब का सहारा उस समय हाँ, ऑफ़लाइन ही उस समय ही था।
मोबाइल से ज़्यादा कुछ पढ़ाई में? यूट्यूब का सहारा नहीं लिया, जो भी था सब ऑफलाइन था। तो बहुत-बहुत धन्यवाद और छात्रों को एक लाइन में जो बोलना चाहती हैं अपना कोटेशन क्या बोलना चाहेंगी छात्रों को?
छात्रों को क्या बोलेंगे मेहनत करिए और क्या, मेहनत से बड़ा और कुछ नहीं होता है। मेहनत करेंगे किस्मत भी साथ देगा, है ना?
अच्छा, और जिनका फिज़िकल हो, मोटा को लेकर सोचते हो होगा नहीं होगा।
देखिए, उसके लिए नहीं, नहीं ऐसा नहीं सोचना चाहिए, ऐसा नहीं है कि हाँ, मोटा आदमी दौड़ नहीं सकता, बशर्ते आपके पास जुनून होनी चाहिए। अगर आपके पास जुनून है, तो आप कुछ भी कर सकते हैं बस, ये बात आप जान जाइए।
बिल्कुल।
जुनून होनी चाहिए, कोई भी चीज़ करने के लिए जब तक आपका अंतरात्मा आप अगर आपका अलाउ नहीं करेगा कि हमको ये चीज़ करना है, तब तक आप कुछ नहीं कर सकते हैं।
बिल्कुल, तो जुनून होना चाहिए जिस तरह से गीता जी बोल रही हैं और जब 2 बच्चों की माँ सरकारी टीचर होते हुए दरोगा बन सकती हैं, मोटी लड़की फिज़िकल निकाल कर आज दरोगा बन सकती हैं, तो आप भी बन सकते हैं, बस जुनून होना चाहिए।
हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल।
तो बहुत-बहुत धन्यवाद मैम, इतनी अच्छी जानकारी देने के लिए छात्रों को और इतनी अच्छी स स्ट्रैटेजी बताने के लिए बहुत-बहुत।
Thank you, thank.